फ्रेंड्स, यदि आप आईटीआई किए हुए हैं और किसी भी वर्ष का आप अपना ओरिजिनल मार्कशीट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो ईज़िली आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही अपना मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाना है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेनी है और आपको टाइप करना है एनसीवीटी, ठीक है। क्या टाइप कीजिएगा तो एनसीवीटी आपको टाइप कर देना है। उसके बाद इसे सर्च कर लेनी है। सर्च करने के बाद पहले नंबर पे एनसीवीटी का ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा, W W dot N C V T M I S dot G O V dot in. इसके ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस इसका दिखाई देगा। ये भी खुल रहा है, सो आपको खुलने में टाइम देनी है। फाइनली दोस्तों इसका ऑफिशियल वेबसाइट खुल चुका है। कई सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि home, ITI, trainee, verification, instructor, examiner, calendar, funs, functionalities, grading. So दोस्तों आपको ट्रेन, ट्रेनी के ऊपर आपको क्लिक कर लेने ही, ट्रेनी के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद कई सारे ऑप्शंस फिर से आपको दिखाई देते हैं, जैसे कि trainee search, trainee verification, trainee verification before H T. आपको दोस्तों यहाँ पे ट्रेनी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही साथियों ट्रेनी प्रोफाइल के ऊपर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जाता है, यहाँ पे आपका फादर नेम, यहाँ दोस्तों डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे कैप्चा आपको भरना है, रिमेंबर मी का चेकबॉक्स पे टिक कर देना है, फिर आपको सबमिट कर देनी है। ध्यान रहे दोस्तों, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उसमें आपको आर लगाना है, कैपिटल आर, ठीक है। जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उससे पहले आपको कैपिटल आर लगाना है, उसके बाद अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, फिर father name, date of birth और कैप्चा फिल कर लेना है। रिमेंबर मी का चेकबॉक्स दिया गया है, टिक कर देना है और सबमिट कर देना है। दोस्तों यदि कैप्चा सबमिट नहीं लेता है तो यहाँ पे रिफ्रेश का बटन दिया गया है, आपको एक दो बार रिफ्रेश कर लेनी है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सब कुछ डाल लेता हूँ और आपको marksheet download करके दिखा देता हूँ। सो दोस्तों सारा डिटेल मैं यहाँ पे भर लिया हूँ। अब सबमिट का बटन दिया गया है, सबमिट वाले बटन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। उससे पहले दोस्तों मैं एक बार फिर से आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि जब आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे उससे पहले दो जीरो होता है, दो नौ जीरो को हटा देनी है। उससे पहले आपको कैपिटल आर डाल देना है और कैपिटल आर डालने के बाद पूरा आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, जो जीरो होता है शुरू का दो उसे हटा करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट करना है। चलिए मैं सबमिट कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपका पूरा ट्रेनिंग प्रोफाइल जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। यदि आप यहाँ पे एक वर्षीय कोर्स किए हैं, जैसे कि डीजल मैकेनिक हो गया, वेल्डर हो गया तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। जबकि यदि आप दो वर्षीय कोर्स किए हुए हैं जैसे इलेक्ट्रीशियन, फीटर इत्यादि, तो आपको यहाँ पे जो marksheet है दोस्तों वो नीचे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको marksheet लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों आपका marksheet यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा और फिर दोस्तों उसे आप चाहे तो प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर अपने मोबाइल में सेव करके रख सकते हैं। दोस्तों इस marksheet का वैल्यू आपके जो कॉलेज के द्वारा marksheet दिया जाता है उसका वैल्यू दोनों सेम होगा, दोनों का वैल्यू जो है दोस्तों वो बराबर होगा। चलिए मैं यहाँ पे marksheet के ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों फाइनली मैंने marksheet यहाँ पे डाउनलोड कर दिया है। यहाँ इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही ईज़िली अपना marksheet को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं साथियों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर ले। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।